इसमें उत्तर प्रदेश के जो आंकड़े हैं और उस पर कुछ चर्चा करेंगे, उसके कुछ जनसंख्या से संबंधित, उसकी संस्कृति से संबंधित कुछ तथ्य हैं। तो इसमें सबसे पहला हमारा यह आता है पूर्वांचल एक्सप्रेस वे जो है बना हुआ, जो किन किन शहरों से गुजरता है, ये लखनऊ, बाराबंकी, अमेठी, गुजरात, आजमगढ़, मऊ और गाजीपुर। कितने? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, नौ शहरों से गुजर रहा है ये। उसके बाद हमारा ग्राम पंचायतों द्वारा लगाए जाने वाला कर क्या है? स्थानीय मेलों पर ग्राम पंचायतें कर लगा सकती हैं। सितार और सुरबहार संगीत के इमदाद खानी घराना के लिए जाना जाता है इटावा का। इटावा को ये इमदाद खानी घराने के लिए जाना जाता है, ये पूछा जाता है। भारतीय नाट्य अकादमी, भारतेंदु नाट्य अकादमी की स्थापना 1975 में हुई थी। उसके बाद उत्तर प्रदेश में मार मृदा पाई जाती है। मार मृदा जो है वो बुंदेलखंड रीजन में पाई जाती है, तो ये झांसी में पाई जाती है। शंभू महाराज को हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की शिक्षा किसने दी? ये थे रहमुद्दीन खान। रहमुद्दीन खान है, शास्त्रीय संगीत की शिक्षा इन्होंने दी थी। उसके बाद मुड़िया पूर्णिमा मेला आयोजन किया जाता है गोवर्धन, जो हमारा मथुरा में है, गोवर्धन में किया जाता है ये। उसके बाद प्रथम समाजवादी अभिनव विद्यालय खोला गया, कहाँ खोला गया था? प्रयागराज में, प्रयागराज में। उसके बाद वह जनजाति जो बहुविवाह व्यवस्था को आचरित करती है, हमारे उत्तर प्रदेश की ये जनजाति है और इस जनजाति का नाम है जौनसारी। अगला है काशी विद्यापीठ के संस्थापक कौन थे? बाबू शिव प्रसाद गुप्ता। कौन थे? बाबू शिव प्रसाद गुप्ता। उसके बाद हमारा है उत्तर प्रदेश में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए 2015 में प्रथम ट्रेवल मार्ट का आयोजन कहाँ पे किया गया था? ये लखनऊ में किया गया था। कहाँ पे? लखनऊ में। उसके बाद उत्तर प्रदेश की परंपरागत भूमि मापन इकाई, उत्तर प्रदेश की परंपरागत भूमि मापन इकाई कौन सी है? बीघा। बीघा में हमारे यहाँ नापी जाती है ज़मीन अधिकतर, परंपरागत जो है। रोजगार की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्योग हथकर हथकरघा उद्योग जो है सबसे बड़ा उद्योग। उत्तर प्रदेश में मूल्य वर्धित कर एक जनवरी 2008 को लागू हुआ था। उत्तर प्रदेश में कृषि श्रम उत्पादकता सर्वाधिक है पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा है। उत्तर प्रदेश में प्रथम खेल की खेल गांव की स्थापना कहाँ पे हुई की गई है? आगरा में। उसके बाद है उत्तर प्रदेश की प्रमुख नकदी फसल वो हमारी क्या है? गन्ना है। उसके बाद प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय स्थापित किया गया था चित्रकूट में, चित्रकूट में। गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट कॉलेज की स्थापना कहाँ की गई? लखनऊ में। उत्तर प्रदेश में कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग परियोजना का केंद्र स्थित है लखनऊ में। संगीत शिक्षा हेतु उत्तर प्रदेश में जो पहला संगीत महाविद्यालय स्थापित किया गया था वह है भातखंडे हिंदुस्तानी संगीत महाविद्यालय। भातखंडे संगीत संस्थान लखनऊ डीम्ड विश्वविद्यालय बना 24 अक्टूबर 2000 को।
उत्तर प्रदेश में सबसे पुराना विश्वविद्यालय कौन सा है? इलाहाबाद विश्वविद्यालय प्रयागराज में जो है। उत्तर प्रदेश में बायोटेक पार्क स्थापित किया है लखनऊ में। रानी लक्ष्मीबाई बांध अवस्थित है बेतवा नदी पर। उत्तर प्रदेश में स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी स्थित है सहारनपुर में। केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान अवस्थित है सेंट्रल सब ट्रॉपिकल हार्टिकल्चर लखनऊ में। सस्य वानिकी का राष्ट्रीय शोध केंद्र अवस्थित है झांसी में, जो एग्रो फॉरेस्ट्री होती है। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कानपुर में। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की जनसंख्या उन्नीस करोड़ अट्ठानबे लाख बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस है। सर्वाधिक जनसंख्या वाले पाँच जिले जो 2011 की जनगणना के अनुसार है, सबसे ज़्यादा इलाहाबाद में, उससे कम मुरादाबाद, गाजियाबाद, आजमगढ़ और लखनऊ, ये पाँच जिले सबसे अधिक जनसंख्या वाले। न्यूनतम जनसंख्या वाले सबसे कम महोबा में, उससे ज़्यादा चित्रकूट, उससे ज़्यादा हमीरपुर, फिर उससे ज़्यादा श्रावस्ती, फिर उससे ज़्यादा ललितपुर। सबसे कम महोबा में, सबसे ज़्यादा इलाहाबाद में। सर्वाधिक पुरुष जनसंख्या वाले इलाहाबाद, मुरादाबाद, गाजियाबाद, कानपुर नगर, लखनऊ। सर्वाधिक महिला जनसंख्या वाले इलाहाबाद, आजमगढ़, जौनपुर, मुरादाबाद और लखनऊ। किशोरी शक्ति योजना का शुभारंभ हुआ था उत्तर प्रदेश में। 2011 जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में पुरुष साक्षरता है सतहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश का यह जिला सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व का धारण करता है। गाजियाबाद में सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व है। उत्तर प्रदेश में क्षेत्रफल सर्वाधिक है। लखीमपुर खीरी जो है उसका सर्वाधिक क्षेत्रफल है उत्तर प्रदेश के सभी जिलों में। यदि उत्तर प्रदेश को भारत से अलग कर दिया जाए तो उत्तर प्रदेश पांचवा सबसे बड़ा जनसंख्या वाला देश होगा। किसके बाद? चीन, भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका और इंडोनेशिया के बाद। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश का न्यूनतम घनी आबादी वाला जिला है ललितपुर। जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले की साक्षरता दर सबसे कम है? श्रावस्ती की। किस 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 धार्मिक समुदाय का उत्तर प्रदेश में तीसरा प्रमुख स्थान है? सिख। हिंदू, मुस्लिम, फिर तीसरे नंबर पर सिख आता है। उत्तर प्रदेश का आगरा, प्रयागराज, कानपुर, लखनऊ में से कौन सा नगर राष्ट्रीय महामार्ग टू द्वारा नहीं जोड़ा जाता? लखनऊ है ये, इनमें नहीं जोड़ा जाता। जौनपुर जौनपुर, कौशाम्बी और प्रतापगढ़ और सोनभद्र में से कौन सा जनपद प्रयागराज जनपद के साथ सीमा नहीं बनाता? यह सोनभद्र। सोनभद्र हमारा जो है वो हमारा सबसे अधिक राज्यों से सीमा बनाता है। ये भी जिला है, ये सोनभद्र जिला। उधर छत्तीसगढ़ से भी लगती है, झारखंड से भी, बिहार से भी, उड़ीसा से भी और मध्य प्रदेश से भी इसकी सीमा लगती है। उत्तर प्रदेश के जिलों का उत्तर से दक्षिण सही अनुक्रम है। सिद्धार्थनगर, संत कबीर नगर, अंबेडकर नगर, संत रविदास नगर। ये उत्तर से दक्षिण अगर क्रम में लगाएंगे तो जाएंगे। जिलों के मुख्यालय, जो हमारे नए जिले बने उत्तर प्रदेश में, उसके कुछ मुख्यालय के बारे में बात करते हैं। जालौन का मुख्यालय उरई में, कानपुर देहात का अकबरपुर माती में, संत रविदास नगर का भदोही में, कुशीनगर का पडरौना में, अंबेडकर नगर का अकबरपुर में। अंबेडकर नगर और कानपुर देहात में थोड़ा कंफ्यूजन है, कानपुर देहात है अकबरपुर माती और अंबेडकर नगर केवल अकबरपुर। सिद्धार्थ नगर है नौगढ़। कौन सी अनुसूचित जाति जनजाति बिजनौर जिले में निवास करती है? ये माहीगीर है। उसके बाद सुरहा पक्षी ताल बिहार स्थित है बलिया जिले में। उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव विहार हस्तिनापुर में स्थित है।
जो मेरठ में है। उत्तर प्रदेश के बदलते नाम, देखिए उत्तर प्रदेश जब हमारा देश आज़ाद हुआ पहले कुछ और नाम था, इसके नाम बदलते बदलते वर्तमान में ये उत्तर प्रदेश हो गया। तो सबसे पहले अठारह सौ छियासठ में इसको उत्तर पश्चिम प्रांत, अठारह सौ छत्तीस में उत्तर पश्चिम प्रांत नाम दिया गया था। उसके बाद आगरा और अवध का संयुक्त प्रांत इसका अठारह सौ सतहत्तर में नाम पड़ा। फिर संयुक्त प्रांत इसे उन्नीस सौ सैंतीस में कहा गया और उन्नीस सौ पचास में इसका नाम उत्तर प्रदेश रख दिया गया। तो ये थे हमारे उत्तर प्रदेश के कुछ महत्वपूर्ण तथ्य।